भाजपा के विधायक सुरेंद्र सिंह ने congress को देश विभाजन के लिए जिम्मेदार ठहराते हुए शनिवार को दावा किया है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू बुजदिल थे, वरना आजादी मिलने के बाद ही भारत हिंदू राष्ट्र घोषित हो गया होता। बलिया जिले के बैरिया क्षेत्र से भाजपा विधायक सुरेंद्र सिंह ने शनिवार को अपने बयान का एक वीडियो जारी कर आरोप लगाया है कि congress की गंदी सोच के कारण भारत का विभाजन हुआ। उन्होंने कहा कि बुजदिल नेहरू प्रधानमंत्री नहीं रहते तथा देशद्रोही मानसिकता के कांग्रेसी नहीं होते तो आजादी मिलने के बाद ही भारत हिंदू राष्ट्र घोषित हो गया होता। सिंह ने कहा है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के स्थान पर सरदार पटेल अगर प्रधानमंत्री बन गए होते तो भारत अस्वस्थ हिंदू राष्ट्र बन गया होता। congress नेता दिग्विजय सिंह के कश्मीर में अनुच्छेद 370 को लेकर दिए गए हालिया बयान का उल्लेख करते हुए उन्होंने केंद्र सरकार से मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री की विरुद्ध देशद्रोह के आरोप के में कार्रवाई की मांग की है। वहीं गौरतलब है कि congress नेता दिग्विजय सिंह ने क्लब हाउस संवाद में कथित तौर पर कहा है, जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 को हटाना और राज्य का दर्जा खत्म करना बहुत दुखद है तथा उनकी पार्टी सत्ता में आने पर इस पर विचार करेगी। भाजपा विधायक ने कहा है कि जब कश्मीर से ब्राह्मण विस्थापित हो रहे थे तब इंदिरा गांधी सहित congress के नेता खामोश रहे। उन्होंने दावा किया है कि सोनिया गांधी व राहुल गांधी विदेशी संस्कृति के हैं तथा congress मुस्लिम परास्त भावना से राजनीति करती है। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9news के साथ।